लोग सभा में राहुल कांदी ने बजट की हलवा सेरिमनी की एक तस्वीर दिखाई उन्होंने इस तस्वीर दिखाते हुए कहा कि इसमें आपको एक भी OBC, दलित या जन्जाती या फिर अलप संक्या का दिकारी नहीं दिखेगा वो कहते हैं कि देश का हलवा बट रहा है और उसमें 73 फीसिती लोग शामिल ही नहीं हो पा रहे कुल 20 अफसरों ने बजट को तयार किया जिसमें एक अलप संक्याक और एक OBC हैं लेकिन इस तस्वीर में वो भी शामिल नहीं किये जा रहे राहूल गांदी की इस बात पर वित्तमंतरे दिर्मागा सीता रमन माथा पीटते दिखी वो हसते हुए अपने दोनों हाथ माथे पर मारती दिखी इस पर राहूल गांदी ने कहा कि ये हसने का मामला नहीं है देश के OBC दलित और आदिवासी से जड़ा मामला है राहूल गांदी ने कहा कि देश के बजट का हलवा सेरिमनी में सर्फ 2-3% लोग ही दिखते हैं और ये हलवा इतने ही लोगों में बढ़ जाया करता है राहूल गांदी ने कहा ये हसने का विशे मुझे तो नहीं मालूम पड़ता कमाल की बात है हम तो जाती जनगरना की बात कर रहे हैं इससे देश बिदल जाएगा राहूल गांदी ने डिबेट के दौरान ये भी कहा कि हम वादा करते हैं कि सरकाराने पर इसी संसत में जाती जनगरना का बिल पास करके दिखाएंगे इसके अलावा किसानों के लिए MSP गारेंटी का बिल भी हमी पास करेंगे दरसल राहूल गांदी के OBC, दलित और आदिवासी मुख्य सचिफ और अन्य अफसरों की कमी के सवाल पर बाजबा दर्जेपी नडडा ने पिछले ही सब्ता संसद में जवाब दे दिया था उन्होंने कहा था कि राहूल गांदी को तथ्यों की तो बिल्कुल भी जानकारी ही नहीं है आज जो लोग मुख्य सचिफ जैसे ओदो पर आकर बैठे हैं वो कारिकाल में ही नौकरी पर आये थे फिलहाल 1992 बैच के अधिकारी इस लेवल पर है इसलिए राहूल गांदी को ये सवाल पूर्व कॉंग्रे सरकारों से पूछना चाहिए उन्होंने कहा कि राहूल गांदी को तथ्यों की जानकारी रखनी चाहिए और तैयारी करके बोलना चाहिए उन्होंने कहा था कि वो ट्यूशन लेकर बोलते हैं वो भी NGO वाला नेताओं का ट्यूशन ले भी तो अच्छा ले